C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय तीन, चतुर्भुजों को समझना। पृष्ठ संख्या 45 प्रश्नावली तीन दशमलव एक एक। यहाँ पर कुछ आकृतियाँ दी गई हैं। एक, यहाँ पर एक अवतल पंचभुज की आकृति बनी है। दो, यहाँ पर एक चतुर्भुज की आकृति बनी है। तीन, यहाँ पर एक वृत्त के अंदर दूसरा वृत्त बना है। चार, यह आकृति एक सितारे की है। पाँच, यह आकृति दो अधूरे वृत्तों को जोड़कर बनी है। छह, यह एक कैप्सूल जैसी दिखने वाली आकृति है। सात, यह एक तीन चौथाई वृत्त है। आठ, यहाँ पर दो वृत्तों को एक सीधी रेखा की सहायता से जोड़ा गया है। प्रत्येक का वर्गीकरण निम्नलिखित आधार पर कीजिए। ए, साधारण वक्र, बी, साधारण बंद वक्र, सी, बहुभुज, डी, उत्तल बहुभुज, ई, अवतल बहुभुज। दो, निम्नलिखित प्रत्येक में कितने विकर्ण हैं? ए, एक उत्तल चतुर्भुज, बी, एक समषड्भुज, सी, एक त्रिभुज। तीन, उत्तल चतुर्भुज के कोणों के मापों का योगफल क्या है? यदि चतुर्भुज उत्तल ना हो तो क्या यह गुण लागू होगा? एक चतुर्भुज बनाइए जो उत्तल ना हो और प्रयास कीजिए। पृष्ठ संख्या छियालीस। चार, तालिका की जाँच कीजिए। प्रत्येक आकृति को त्रिभुजों में बांटिए और कोणों का योगफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में तीन पंक्तियाँ हैं। आकृति, भुजा और कोणों का योगफल। सबसे पहले आकृति वाली पंक्ति में एक त्रिकोण बना है। उसकी भुजाएँ तीन हैं और कोणों का योगफल 180 डिग्री है। इसके बाद इसके बाद एक चतुर्भुज बना है, जिसमें चार भुजाएँ हैं। कोणों का योगफल दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री बराबर है कोष्ठक में चार घटा दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री। इस चतुर्भुज के दो कोणों को बिंदु वाली रेखा से जोड़कर इसे दो हिस्सों में बांटा गया है।
अगली आकृति एक पंचभुज की है। इसे विकर्णों की सहायता से तीन हिस्सों में बांटा गया है। इसमें पाँच भुजाएँ हैं। कोणों का योगफल तीन गुणा एक सौ अस्सी डिग्री बराबर है कोष्ठक में पाँच घटा दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री। इसके बाद एक षड्भुज बना है। विकर्णों की सहायता से इसे चार हिस्सों में बांटा गया है। इसमें छह भुजाएँ हैं। कोणों का योगफल चार गुणा एक सौ अस्सी डिग्री बराबर है कोष्ठक में छह घटा दो गुणा एक सौ अस्सी डिग्री। एक बहुभुज के कोणों के योग के बारे में आप क्या कह सकते हैं, जिसकी भुजाओं की संख्या निम्नलिखित हो? ए सात, बी आठ, सी दस, डी एन। पाँच, सम बहुभुज क्या है? एक सम बहुभुज का नाम बताइए जिसमें एक तीन भुजाएँ, दो चार भुजाएँ, तीन छह भुजाएँ हों। छह, निम्नलिखित आकृतियों में x यानी कोण की माप ज्ञात कीजिए। ए, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसमें एक कोण 50 डिग्री है, दूसरा 130 डिग्री, तीसरा 120 डिग्री और चौथा x। B, यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसमें एक कोण 70 डिग्री है, दूसरा 60 डिग्री, तीसरे के बाहर वाला कोण 90 डिग्री है और चौथा कोण x है। सी, यहाँ पर एक पंचभुज बना है। इस पंचभुज में दो कोण x हैं और एक 30 डिग्री है। पंचभुज के आधार के एक ओर 70 डिग्री का कोण है और दूसरी ओर 60 डिग्री का कोण है। डी, यहाँ पर एक पंचभुज बना है जिसका हर कोण x के बराबर है। इसकी सारी भुजाएँ बराबर हैं। सात, यहाँ पर एक त्रिभुज बना है। इसका एक कोण 30 डिग्री है और उसके बाहर का कोण z है। इसका दूसरा कोण 90 डिग्री है और उसके बाहर का कोण x है। तीसरे कोण के बाहर का कोण y है। A x जमा y जमा z ज्ञात कीजिए। D यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है। इसका एक कोण 60 डिग्री है और उसके बाहर का कोण z है। दूसरा कोण 80 डिग्री है और उसके बाहर का कोण y है। तीसरा कोण 120 डिग्री है और उसके बाहर का कोण x है।
चौथे कोण के बाहर का कोण W है। B x जमा y जमा z जमा w ज्ञात कीजिए। पृष्ठ संख्या सैंतालीस, तीन दशमलव तीन, एक बहुभुज के बाह्य कोणों की मापों का योग। कई अवसरों पर बाह्य कोणों की जानकारी अंतः कोणों और भुजाओं की प्रकृति पर प्रकाश डालती है। इन्हें कीजिए। एक चौक के टुकड़े से फर्श पर एक बहुभुज बनाइए। आकृति में एक पंचभुज A B C D E दर्शाया गया है। आकृति तीन दशमलव आठ। आकृति तीन दशमलव आठ। यह एक बहुभुज है A B C D E. A के बाहर वाला कोण पाँच है, बी के बाहर वाला कोण एक है, सी के बाहर वाला कोण दो है, डी के बाहर वाला तीन है और ई के बाहर वाला कोण चार है। हम सभी कोणों के मापों का योग जानना चाहते हैं, अर्थात m कोण एक जमा m कोण दो जमा m कोण तीन जमा m कोण चार जमा m कोण पाँच है। ए से आरंभ कीजिए और ए बी के अनुदिश चलिए। बी पर पहुँचने के उपरांत आपको कोण एम कोण एक पर घूमने की आवश्यकता है, जिससे आप BC के अनुदिश चल सकें। सी पर पहुँचने के उपरांत CD के अनुदिश चलने के लिए आपको एम कोण दो पर घूमने की आवश्यकता है। आप इसी तरीके से चलना जारी रखें जब तक आप ए पर नहीं पहुँच जाते। वास्तव में इस तरह से आपने एक पूरा चक्कर घूम लिया है। इसलिए m कोण एक जमा m कोण दो जमा m कोण तीन जमा m कोण चार जमा m कोण पाँच बराबर है 360 डिग्री। एक बहुभुज की चाहे कितनी भी भुजाएँ हों, उन सब के लिए यह सही है। अतः किसी बहुभुज के बाह्य कोणों के मापों का योग 360 डिग्री होता है। उदाहरण एक, आकृति तीन दशमलव नौ में माप x ज्ञात कीजिए। आकृति तीन दशमलव नौ, यह एक चतुर्भुज है। एक कोण के बाहर वाला कोण x है, दूसरे के बाहर 90 डिग्री है, तीसरे के बाहर 50 डिग्री है और चौथे के बाहर कोण 110 डिग्री है।
हल x जमा नब्बे डिग्री जमा पचास डिग्री जमा एक सौ दस डिग्री बराबर है 360 डिग्री। क्यों? X जमा 250 डिग्री बराबर है 360 डिग्री, x बराबर है 110 डिग्री। प्रयास कीजिए, एक सम षड्भुज लीजिए। आकृति तीन दशमलव एक शून्य, आकृति तीन दशमलव एक शून्य। इस षड्भुज के सभी कोण ए हैं। साथ ही जो कोण बाहर हैं वह हैं P Q R X Y Z। एक, बाह्य कोणों X Y Z P Q तथा आर के मापों का योग क्या है? दो, क्या x बराबर है y बराबर है z बराबर है p बराबर है q बराबर है r? क्यों? तीन, प्रत्येक का माप क्या है? एक, बाह्य कोण। दो, अंतः कोण। चार, इस क्रियाकलाप को निम्नलिखित के लिए दोहराएँ। एक, एक सम अष्टभुज। दो, एक सम बीस भुज। उदाहरण दो, एक सम बहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए जिसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप 45 डिग्री है। हल, सभी बाह्य कोणों की कुल माप बराबर है 360 डिग्री। प्रत्येक बाह्य कोण का माप बराबर है 45 डिग्री। पृष्ठ संख्या 48 इसलिए बाह्य कोणों की संख्या बराबर है 360 बटा पैंतालीस बराबर है आठ, अतः बहुभुज की आठ भुजाएँ हैं। प्रश्नावली तीन दशमलव दो, एक, निम्नलिखित आकृतियों में x का मान ज्ञात कीजिए। ए, यहाँ पर एक त्रिकोण बना है। त्रिकोण के हर कोण के बाहर एक कोण है। इनके माप हैं 125 डिग्री 125 डिग्री और x डिग्री। बी, यह एक बहुभुज है।
इस आकृति में एक कोण के बाहर 60 डिग्री का कोण है, एक के बाहर 90 डिग्री का कोण है, एक के बाहर 70 डिग्री, एक के बाहर x और आखिरी 90 डिग्री का कोण है। दो, एक समबहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात कीजिए जिसकी एक नौ भुजाएँ, दो पंद्रह भुजाएँ हों। तीन, एक सम बहुभुज की कितनी भुजाएँ होंगी यदि एक बाह्य कोण का माप 24 डिग्री हो। चार, एक सम बहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण 165 डिग्री का हो। पाँच ए, क्या ऐसा सम बहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप 22 डिग्री हो? बी, क्या यह किसी सम बहुभुज का अंतःकोण हो सकता है? क्यों? छह ए, किसी समबहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है? क्यों? बी, किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है? तीन दशमलव चार चतुर्भुजों के प्रकार। एक चतुर्भुज की भुजाओं व कोणों की प्रकृति के आधार पर इसे विशेष नाम दिए जाते हैं। तीन दशमलव चार दशमलव एक समलंब। समलंब एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसमें भुजाओं का एक युग्म समांतर होता है। यहाँ पर कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये समलंब हैं। इसके बाद कुछ आकृतियाँ बनी हैं, ये समलंब नहीं हैं। उपरोक्त आकृतियों का अध्ययन कीजिए और अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि क्यों इनमें से कुछ समलंब हैं और कुछ समलंब नहीं हैं। संकेत, तीर का निशान समांतर रेखाओं को दर्शाता है। पृष्ठ संख्या उनचास, इन्हें कीजिए। एक, समान सर्वांगसम त्रिभुजों के कटे हुए भाग लीजिए जिनकी भुजाएँ तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर हैं। इन्हें व्यवस्थित कीजिए जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। आकृति तीन दशमलव एक एक, आकृति तीन दशमलव एक एक। यहाँ पर तीन त्रिभुजों को जोड़ा गया है। तीनों त्रिभुजों की भुजाएँ तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हैं।
आपको एक समलंब प्राप्त होता है। निरीक्षण कीजिए। यहाँ पर कौन सी भुजाएँ समांतर हैं? क्या असमांतर भुजाएँ बराबर माप की होनी चाहिए? इन समान त्रिभुजों के समूह का उपयोग कर आप दो और समलंब प्राप्त कर सकते हैं। उनको ढूंढिए और उनकी आकृतियों की चर्चा कीजिए। दो, अपने तथा मित्रों के ज्यामितीय बॉक्स से चार सेट स्क्वायर लीजिए। इन्हें अलग-अलग संख्याओं में उपयोग कर साथ-साथ रखिए और अलग-अलग किस्म के समलंब प्राप्त कीजिए। यदि समलंब की असमांतर भुजाएँ बराबर लंबाई की हों तो हम इसे समद्विबाहु समलंब कहते हैं। क्या आपने ऊपर किए गए अपने किसी निरीक्षण में कोई समद्विबाहु समलंब प्राप्त किया है? अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.